Good morning guys, welcome to my new episode Sachin Talekar vlog. So guys, मैं आज आपके लिए एक नई कंट्री ले आया हूँ। ओके गाइस, ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये गाइस ये वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में लोकेटेड है और इसका नाम है guys Federated States of Micronesia guys. इसे micronesia भी कहते हैं गाइस, ठीक है। और ये फिलीपींस के पास में है। ओके गाइस, और इसका कैपिटल है पालकीर। पोनोपाई लार्जेस्ट आइलैंड है इसका, ठीक है। और इसका कैपिटल है पोनोपाई, micronesia का कैपिटल पोनोपाई। और लार्जेस्ट सिटी है गाइस चुक। और गाइस इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है गाइस इंग्लिश और चुकिस। ओके गाइस, और इसकी इथनिक ग्रुप्स है गाइस पलावंस, चामोरोस, यापिस, चुकीज और पोनोपेंस, ठीक है गाइस। और यहाँ पे रिलीजन है गाइस 99% क्रिश्चियन है यहाँ पे, तो क्रिश्चियनिटी काफ़ी है गाइस यहाँ पे, क्रिश्चियंस काफ़ी है यहाँ पे, और इंक्लूडिंग इसके साथ में रोमन कैथोलिक भी है गाइस, ठीक है। और यहाँ पे करेंसी कौन सी चलती है? सो गाइस यहाँ पे करेंसी है यूएसडी, क्योंकि micronesia एक टेरिटरी है यूएस का, ठीक है। तो एक यहाँ पे यूएसडी, यूएस डॉलर्स चलते हैं गाइस, ठीक है। और इनकी पॉपुलेशन है गाइस 5.48 लैक्स, तो अबव 5 लैक्स पॉपुलेशन है गाइस। और यहाँ पे स्मॉल आइलैंड है, जैसे micronesia है, तो micronesia में गाइस इसकी लार्जेस्ट सिटी है चूक, ठीक है। पोनोपाई, याप, कोसराय, ये चार है। ओके गाइस, और ड्राइविंग साइड है गाइस यहाँ पे राइट साइड, और कॉलिंग कोड है गाइस प्लस सिक्स नाइन वन, ठीक है गाइस। और इंडियंस को यहाँ पे visa नहीं लगता है फॉर थर्टी डेज, तीस दिन के लिए visa नहीं लगता है गाइस। और तीस दिन के बाद अगर आप इमिग्रेशन में जाते हो एक्सटेंड कराने के लिए, तो इजीली आपका एक्सटेंशन हो जाता है इमिग्रेशन में। ओके गाइस, और गाइस अभी हम आते हैं इसके सैलरी पे। तो यहाँ पे गाइस मिनिमम थ्री सिक्सटी USD है, एवरेज है one thousand four hundred USD monthly salary की मैं बात कर रहा हूँ, और हाई सैलरी है six thousand two hundred and seventy. तो सैलरी काफ़ी अच्छी है गाइस यहाँ पे। और दूसरी बात, यहाँ पे काफ़ी इंडियंस है गाइस, ठीक है। यहाँ पे जो स्टोर्स है चुक में, ऐप में, काफ़ी इंडियंस ऑनर है यहाँ पे, और स्टाफ भी काफ़ी इंडियंस है यहाँ पे गाइस, ठीक है। तो इजीली जॉब तो मिल जाएगा यहाँ पे, लेकिन पैकेज जितना चाहिए उतना नहीं मिलेगा, क्योंकि स्मॉल आइलैंड है यहाँ पे, पॉपुलेशन भी कम है। ओके ना गाइस, अभी हम आते हैं इसके रूट पे। अगर आपको वहाँ पे जाना है तो कैसे जाओगे micronesia? Visa तो हमें नहीं लगता थर्टी डेज, थर्टी डेज़ के लिए ऑनरेबल visa गाइस, तो visa की तो कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ पे थर्टी डेज़ का हमें ऑनरेबल visa मिल जाता है इंडियंस को। लेकिन हम हम यहाँ से जाए कैसे इंडिया से? तो गाइस इंडिया से अगर जाना है तो हम इंडिया से जाएंगे तो मुंबई से, Mumbai to Hong Kong, Hong Kong to Guam, वो यूएस का पार्ट है, तो हमें ट्रांजिट visa लगता है गाइस गुआम में, ठीक है। तो वहाँ पे यूएस ट्रांजिट visa अप्लाई करना पड़ेगा गुआम के लिए, और गुआम से फिर micronesia चूक। ओके गाइस, तो ये है, लेकिन वहाँ पे अप्लाई करना पड़ता है ट्रांजिट visa. और बाकी सब रूट से वो भी वैसे ही है गाइस, न्यूयॉर्क से या फिर लंदन से, सब जगह पे हमें ट्रांजिट visa लगता है, विदाउट ट्रांजिट visa है ही नहीं। तो अभी आप लोगों के लिए मैंने एक रूट निकाला हुआ है, लेकिन वो गाइस साल में वो उसकी फ़्लाइट है सिर्फ दो बार, ठीक है गाइस। एक तो दिसंबर में फ़्लाइट होती है और एक जून में फ़्लाइट होती है। ओके, तो ये इसका ये फ़्लाइट का रूट कब है, दिसंबर एंड जून में। ओके गाइस, तो ये फ़्लाइट ऐसी होगी गाइस, मुंबई से हांगकांग, हांगकांग से फिलीपींस, फिलीपींस में हमें एयरपोर्ट में ही रहना है, आउटसाइड नहीं जाना है, ठीक है। तो मुंबई से हांगकांग आ गए, ट्रांजिट visa नहीं लगेगा हमें, हम हांगकांग में रह सकते हैं। फिर हांगकांग से फिलीपींस में आ गए, फिलीपींस में अभी ट्रांजिट visa नहीं लगेगा, हमें सिर्फ एयरपोर्ट में ही रहना है। और फिलीपींस से गाइस यूनाइटेड एयरलाइंस की फ़्लाइट जाती है micronesia के लिए, वो सिर्फ दिसंबर और जून में दो ही फ़्लाइट है साल में, ठीक है गाइस। तो Mumbai to Hong Kong, Hong Kong to Philippines, Philippines to Micronesia. और फिलीपींस में कौन से एयरपोर्ट पे, तो Manila. Okay guys, Mumbai to Hong Kong, Hong Kong to Philippines Manila airport and Manila to Micronesia Chuuk international airport. Okay guys, तो ये पूरा रूट है, ये without visa, no transit visa required, transit visa भी इसमें नहीं लगेगा, visa भी नहीं लगेगा, फाइनल डेस्टिनेशन में भी visa नहीं लगता है थर्टी डेज़ का। फिलीपींस में एयरपोर्ट के अंदर ही रहना है, हांगकांग में भी ट्रांजिट visa नहीं लगेगा, तो पूरा ट्रिप visa नहीं लगेगा और ट्रांजिट visa भी नहीं लगेगा इस। तो यही है पूरा रूट, आपको मैंने बता दिया। और कुछ होगा तो comment कीजिए, मैं, मैं आपको उसका रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है ना गाइस। और अगर आप बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से जा रहे हो गाइस, तो बहुत ही बेटर आइलैंड है, काफ़ी इंडियंस है वहाँ पे, पॉपुलेशन भी अच्छा है। अगर आप स्मॉल स्टोर लेके डिपार्टमेंट स्टोर ओपन कर देते हो, मोबाइल स्टोर ओपन कर देते हो, राइट, या टूर्स एंड ट्रैवल्स का वहाँ पे ये डाल देते हो, टैक्सीज़ वगैरह, वो भी अच्छा है। हेयर सैलून वहाँ पे ओपन कर देते हो तो भी ज़्यादा चलेगा। इंडियन रेस्टोरेंट ओपन कर देते हो तो भी ज़्यादा चलेगा गाइस। तो काफ़ी बढ़िया है ये आइलैंड micronesia, इंडियंस भी काफ़ी है वहाँ पे और ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है वहाँ पे गाइस, ठीक है। तो यही है, आपको मैंने रूट बता दिया, साल में दो फ्लाइट है, ठीक है। तो वैसे आप अपना ट्रिप अरेंज करिए। और दूसरी बात है कि अगर आप जा रहे हो, प्लानिंग कर रहे हो, तो बेटर देन ये तो आप यही ले लीजिए, ले लीजिए ट्रांजिट visa ही अप्लाई करना गुआम का, तो ज़्यादा बेटर होगा। तो मुंबई से हांगकांग, हांगकांग से गुआम, वो यूएस का यूएस ट्रांजिट visa लगेगा क्योंकि Guam is a part of US, ठीक है। तो गुआम के लिए यूएस ट्रांजिट visa लगेगा और गुआम से micronesia, ये परफेक्ट है रूट। और दूसरा जो रूट बताया मैंने वो साल में दो ही बार है, तो आपको वेट करना पड़ेगा उस चीज़ के लिए, ठीक है गाइस।
तो अगर रेगुलर बेस पे आपको जाना है, बिजनेस करना है, तो ट्रांजिट visa लेके ही जाइए। गुआम का ट्रांजिट visa अप्लाई कर दीजिए और इजीली मिल जाएगा वो, ठीक है गाइस। तो अभी के लिए इतना गाइस, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट एपिसोड में। Sachin Talekar vlog, have a good one, bye, take care, bye.